नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से राइस स्मार्ट के YouTube चैनल में। मैं हिमांशु यादव हाजिर आप सबके समक्ष। संविधान का आज से हम लोग शुरू करेंगे भाग नंबर 10। तो क्या बहुत सारे आर्टिकल हैं? नहीं, बहुत सारे तो नहीं है। तो क्या आज ही खत्म हो जाएगा? आज ही नहीं खत्म होगा, एक दिन और क्लास कर लेंगे। ज्यादा आर्टिकल है नहीं, लेकिन जो भी आर्टिकल है वो अनुसूची से संबंधित है। आइए का उस पर डिस्कस करते हैं। संविधान का आर्टिकल नंबर 244 यानी कि 244। 243 हम लोगों ने ग्राम पंचायत, नगर पंचायत और सहकारी समितियों से संबंधित जो आर्टिकल थे उनको हमने सॉल्व किए थे। तो भैया आज के इस सेशन में हम बात करेंगे आर्टिकल नंबर 244। कह क्या रहा है? अनुसूचित क्षेत्र और जनजाति क्षेत्र का प्रशासन। आप अगर डिटेल में पढ़ेंगे शेड्यूल नंबर 5 और 6, यहीं पर जान लीजिएगा। अनुसूची नंबर 5 का मतलब है पूरा भारत, 5 का मतलब पूरा भारत, पूरे भारत में कहीं भी एस सी एस टी है तो उसके लिए है। अनुसूची नंबर 6 में क्या है? मेमियाती, बकरी को मारो तो बकरी मेमियाती है, मेमियाती, ये लिखा नहीं, मैं अपनी तरफ से बोल रहा हूं। मेघालय, मिजोरम, असम, त्रिपुरा, चार राज्यों के बारे में अनुसूची 6 है और उसी के बारे में डिटेल वर्जन आर्टिकल नंबर 244 में दिया गया। क्या दिया गया आइए पढ़ते हैं, जानते हैं, समझते हैं। इस आर्टिकल में लिखा है पांचवी अनुसूची के उपबंध, जो भी आप पीछे पढ़ेंगे, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्य में भिन्न किसी राज्य के अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के लिए लागू होंगे। कहने का मतलब अनुसूची 5 मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, असम में लागू नहीं होगी, तो कहां लागू होगी? दूसरी बात, छठी अनुसूची के उपबंध असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्य का अनुसूचित क्षेत्र प्रशासन के लिए लागू होंगे। यानी कि छठी अनुसूची कहां लागू होगी? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, जो ऊपर नहीं लागू होगा। कहने का मतलब अनुसूची 5 के नियम पूरे भारत के राज्यों के लिए लागू होंगे, सिवाय वो जो चार राज्य हैं, और उन चार राज्यों के लिए अनुसूची नंबर 6, और वो चार राज्य हैं कौन? मेमियाती याद रखेंगे, मेघालय, मिजोरम, असम और त्रिपुरा। तो आज के इस आर्टिकल में बस इतनी सी बात थी। फिर मुलाकात करते हैं संविधान के आर्टिकल नंबर 244 ए के साथ। एक और आर्टिकल है वो थोड़ा सा देख लेते हैं, फिर इसके बाद हम लोग आगे इसको कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।